Hey guys welcome back to KaurTrend कैसे आप सब? सो गाइस आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ये वाला makeup look guys पाँच मिनट में ये आपका makeup look बनकर रेडी हो जाएगा। आप किसी भी फ़ंक्शन पे पार्टी पे या फिर किसी भी ड्रेस के साथ इस makeup look को कर सकते हैं। बिल्कुल easy makeup है। अगर आप बिगनर हो तो भी आप ईजी से कर सकते हो, ठीक है? और you know अगर आप ज़्यादा प्रोडक्ट यूज़ नहीं करना चाहते हो तो भी आपका ये बिल्कुल ईजी से ईजी स्टेप है बिल्कुल, ठीक है? सो ईजी से आपका पाँच मिनट में ये वाला makeup look बनकर रेडी हो जाएगा। और अगर आपको ये video अच्छी लगे तो प्लीज़ video को लाइक ज़रूर कर देना। मेरे चैनल पे नहीं हूँ तो please subscribe to my channel and साथ ही बेल आइकन को भी हिट कर लेना ताकि आपको मेरे न्यू video की नोटिफिकेशन मिलती रहे। एंड चलिए video स्टार्ट करते हैं। सो गाइस सबसे पहले मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ गुड वाइब्स की सैफरन क्रीम। मैं अपनी हर एक video में इसे यूज़ करती हूँ, ठीक है? बहुत ही आ, सही वाली ये मॉइस्चराइज़र है, ठीक है? जैसे कि फ़र्स्ट स्टेप हमारा होता है मॉइस्चराइज़र, आपके पास जो है आप वो यूज़ कर सकते हो, अदरवाइज़ आप इसे ट्राई करना, बहुत ही सही वाला मॉइस्चराइज़र है, एकदम से आपके स्किन में ऑब्जर्व हो जाता है। एंड उसके बाद गाइज़ हम यूज़ करेंगे प्राइमर। सो कोई भी मेकअप हम कर रहे होते हैं, प्राइमर तो हमें इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सो अगर हम प्राइमर यूज़ नहीं करेंगे तो हमारे फेस में ऊपर पोर्स की प्रॉब्लम हो सकती है। तो मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ ब्लू हेवन का प्राइमर। सो जो भी गाइज़ मेरे प्रोडक्ट हैं वो मैंने Purplle से बाय किए हैं। Purplle का लिंक प्लस प्रोडक्ट का लिंक आपको नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, सो वहाँ से चेकआउट कर लेना, ठीक है। सो उसके बाद गाइज़ मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ बीबी क्रीम। ये है गार्नियर की बीबी क्रीम, बहुत ही सही वाली क्रीम है। आप डेली के लिए भी यूज़ कर सकते हो, पार्टी के लिए जो भी मेकअप कर कर रहे हो उसके लिए भी आप इसे यूज़ कर सकते हो, ठीक है। बहुत ही सही वाली क्रीम है, ठीक है। अगर आप फाउंडेशन ज़्यादा लगाना नहीं पसंद करते हो तो डेफिनेटली ये आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। सो गाइस बीबी क्रीम लगाने के बाद हम अपने फेस को सेट करेंगे। सो उसके लिए मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ Purplle का कॉम्पैक्ट। सो ये भी मैंने Purplle से बाय किया है, Purplle Purplle का कॉम्पैक्ट एंड Purplle App से ही मैंने बाय किया है, ठीक है। सो उसके बाद गाइज़ मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ स्विस ब्यूटी की, ये है आईब्रो डिफाइन किट। सो ये देखिए इसमें आपको एक मिरर मिल जाएगा, फोर शेड मिल जाएंगे, एक वैक्स होगी, तीन शेड होंगी, ठीक है। सो, मेरा Purplle हॉल अभी आने वाला है। सो, अगर आप मेरे चैनल पे नहीं हो तो please subscribe to my channel, आपको जल्दी मेरे Purplle हॉल में न्यू products देखने को मिलेंगे। So please subscribe to my channel. So सबसे पहले गाइज़ मैं अपनी आइज़ को हल्का सा वैक्स के साथ सेट कर लेती हूँ, ठीक है। सो गाइज़ इसके साथ मैं अपनी पूरे जो मेरे हेयर्स हैं, ठीक है, आईब्रोज़ के हेयर, उन्हें अच्छे से सेट कर लूँगी, ठीक है। सो उसके बाद मैं ले रही हूँ ये डार्क ब्राउन शेड। सो इस एंगुलर ब्रश की हेल्प से मैं अपनी आईब्रोज़ को फिल कर लूँगी, ठीक है। आपको इसमें थ्री शेड मिल जाएंगे, एक डार्क ब्राउन, एक लाइट ब्राउन, एक बहुत ज़्यादा लाइट ब्राउन, ठीक है। सो जो बिल्कुल लाइट सा ब्राउन हो, जैसे आपके हेयर टाइप का कलर है आप वैसा कलर अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। एंड गाइज ये पाउडर बेस है, ठीक है।
सो गाइस जल्दी ही आपको मेरा Purplle हॉल देखने को मिलेगा। सो प्लीज़ सब्सक्राइब अगर आप मेरे चैनल पे नहीं हो, ठीक है। सो गाइज़ उसके बाद मैं ले रही हूँ ये वाली आई शेडो पैलेट्स ये है लैक्मे की आई शेडो पैलेट और इसमें से मैं ले रही हूँ ये बिल्कुल लाइट ब्राउन शेड, ठीक है। बिल्कुल लाइट ब्राउन है, जैसे मेरी स्किन टोन है, जैसे मेरी skin tone medium skin tone है, ठीक है। सो उसके हिसाब से मैं बिल्कुल लाइट सा कलर ले रही हूँ। सो उसके बाद गाइज़ मैंने बिल्कुल पिंक, बिल्कुल जैसे सॉफ्ट पिंक होता है, बेबी पिंक जिसे हम बोलते हैं, ठीक है, वो वाला कलर ले रही हूँ और अपनी आईज़ पे अच्छे से उसे ब्लेंड कर रही हूँ, ठीक है। सो गाइज़ उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ, ये देखिए, ये है स्विस ब्यूटी का ग्लिटर आई शेडो, ठीक है। सो ये है rose gold, rose gold shade है ये एंड इससे मैं अपनी पूरी आईलिड पे अच्छे से अप्लाई कर लूँगी, ठीक है। अगर आपको हाफ पे अप्लाई करना है तो हाफ पे आप अप्लाई कर सकते हो, बट मैं पूरी आइज़ पे इसे अच्छे से अप्लाई कर लूँगी, ठीक है। सो आपका पाँच मिनट में ये eyemakeup बनकर रेडी हो जाएगा, ठीक है। सो आपका ज़्यादा टाइम भी वेस्ट नहीं होगा एंड आपका जो मेकअप है वो भी अच्छे से निखर के आता है, ठीक है। एंड बहुत ही प्रिटी लगता है ये वाला जो शेड है ना, आपके हर एक ड्रेस के साथ जाता है एंड बहुत ज़्यादा प्रिटी लगता है। कोई भी स्किन टोन हो, इंडियन स्किन टोन हो या फिर कोई और, सो हर एक स्किन टोन पे ये कलर बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। सो गाइज उसके बाद मैं अप्लाई करूँगी आईलाइनर। आईलाइनर आपके पास जो है वो ट्राई कर सकते हो, मेरे पास है एन बाई बे का, सो मैं इसे यूज़ करती हूँ एंड बहुत ही सही वाला आईलाइनर है। ज़्यादा स्टे वाले जो आईलाइनर होते हैं मुझे नहीं पसंद आते हैं, ठीक है। सो ये बिल्कुल सही है, अगर आप टीनेज हो तो आपको डेफिनेटली ये पसंद आएगा एंड आपके बजट में भी आ जाएगा, ठीक है। सो उसके बाद गाइज़ हम अपनी आईलैश को कर्ल करेंगे। सो हल्का सा कर्ल कर, करने के बाद हम अप्लाई करेंगे मस्कारा। सो मैं हर बार की तरह यूज़ कर रही हूँ मेबलिन का मस्कारा, मेरा फेवरेट मस्कारा है, ठीक है। मैं अपनी हर वीडियो में इसे यूज़ करती हूँ एंड आपको you know reasonable price में ये मिल भी जाएगा, ठीक है। एंड अगर आप टीनेज हो तो आपके लिए डेफिनेटली ये बहुत ज़्यादा सही है, या फिर अगर आपको वैसे ही कोई आईलाइन मस्कारा चाहिए तो आप इसे मस्कारे को ट्राई करना, ठीक है। सो गाइज़ उसके बाद मैं हल्का सा काजल अप्लाई कर रही हूँ, ठीक है। अगर आप अप्लाई करना चाहते हो तो डेफिनेटली कर लेना। सो गाइज़ उसके बाद मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ ब्लश, ये हैं स्टे कोकी के ब्लश। गाइज़ इतने ज़्यादा पिगमेंटेशन इनकी बहुत ज़्यादा सही है, ठीक है। इतने ज़्यादा कम प्राइस में इतने सही वाले ब्लश मैंने आज तक नहीं देखे, बहुत ही सही वाले ब्लश हैं, आपको डेफिनेटली पसंद आएंगे, आप एक बार इन्हें ज़रूर ट्राई करना, ठीक है। लिंक आपको नीचे दे रखा है, सो एक बार आप ज़रूर इन्हें देखना, आपको डेफिनेटली बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे ये एंड प्राइस इनका बहुत ज़्यादा सही है, ठीक है। सो उसके बाद गाइज़ मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ वेट एंड वाइल्ड का हाईलाइटर। सो ये बिल्कुल आ, ये पिंक कलर का हाइलाइटर है, ठीक है, हल्का सा पिंक टोन आता है इसे लगाने के बाद एंड बिल्कुल नेचुरल सा ग्लो देता है। सो गाइज उसके बाद मैं अप्लाई कर रही हूँ यहाँ पे स्टे क्वर्की की मिनी लिपस्टिक। सो मैंने बहुत सारी मिनी लिपस्टिक बाय की थी, उनका अलग से वीडियो मेरे चैनल पे है, अगर आपने नहीं देखी तो आप डेफिनेटली इन्हें चेक करना, इस वीडियो को चेक करना और डेफिनेटली आपको हर एक जो मैंने शेड मंगवाए हैं आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएँगे, ठीक है। सो उसके बाद गाइज़ मैं अप्लाई कर लूँगी फॉल्स लैसेस, ठीक है। सो ये जो शेड है गाइज़ ये है शेड नंबर सेवन और इसका जो कलर है वो है जैसे हमारे टमाटर का शेड होता है, ठीक है, ना ही ज़्यादा रेड ना ही ज़्यादा you know maroon, बहुत ही सही वाला ये कलर है। एंड अगर आप न्यूली मैरिड हो या फिर अगर आप वैसे ही you know कोई अच्छा सा शेड लेना चाहते हो in red you know red की रेंज में, तो डेफिनेटली आपको ये पसंद आएगा। सो गाइज़ उसके बाद मैं यहाँ पे हल्के से ये इयरिंग्स, ड्रॉप इयरिंग्स हैं, सो ये मैंने मिंत्रा से बाय किए हैं और इन्हें मैं वेयर कर रही हूँ। अगर आप टीनेज हो तो भी आपके ऊपर चल जाएंगे, अगर आप वैसे ही कैजुअली इसे वेयर करना चाहते हो तो भी आपको ये बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे। एंड गाइज़ कुछ इस टाइप की हमारी जो फाइनल लुक है वो बनकर रेडी होती है, ठीक है। सो कैसी लगी आपको ये makeup look? सो पूरे 5 मिनट में अगर आप टाइमर लगा के भी ये makeup look का करोगे ना तो बिल्कुल पूरे 5 मिनट में आपकी ये makeup look बनकर रेडी हो जाएगी, ठीक है। सो यहाँ पे मैंने हल्के से you know high you know bun बनाने की कोशिश की है। सो आप जैसा भी you know hair style करो, आपके हेयर स्टाइल के साथ आपकी किसी भी ड्रेस के साथ ये अच्छे से जाएगा और ये बहुत ही प्रीटी वाला makeup look है। डेफिनेटली आपको ये पसंद आएगा। अगर आप किसी पार्टी फंक्शन में you know आपको लगता है कि इतना ज़्यादा हैवी हम नहीं करना चाहते हो तो आप इस लुक को ट्राई करना, आपको डेफिनेटली बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। एंड आपको कैसी लगी video कमेंट सेक्शन में बताना, अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना एंड मेरे चैनल पे नए हो तो please subscribe to my channel, ठीक है। एंड साथ ही बेल आइकन को भी हिट कर लेना कि आपको मेरे न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे, ठीक है। अगर मैं वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन ना मिले तो you know problem हो सकती है, तो प्रेस सब्सक्राइब करने के साथ बेल बटन को प्रेस कर लेना। एंड गाइज कैसी लगी आपको वीडियो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, ठीक है, कमेंट करके। एंड आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे मैं छोटी मोटी रील्स वगैरह डालती रहती हूँ, ठीक है। एंड जो भी प्रोडक्ट गाइज मैंने यूज़ किए हैं वो मैंने आपको पता बताया है कि मैंने Purplle से बाय किए हैं, ठीक है। Purplle का लिंक प्लस products का लिंक आपको नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, सो आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हो। Purplle पे ऑलमोस्ट सेल चलती रहती है, तो आपको बहुत ही सही प्राइस में जो भी मैंने प्रोडक्ट यूज़ किए हैं वो ईजी से एंड बिल्कुल सही प्राइस में मिल जाएंगे। इनकी जो प्रोडक्ट की क्वालिटी एंड क्वांटिटी होती है बहुत ही सही होती है, ठीक है। सो जो मैं हाइलाइटर यूज़ करती हूँ, जब से मैंने यूट्यूब स्टार्ट करना यूट्यूब स्टार्ट किया था तब से मैंने ये हाइलाइटर बाय बाय किया था और तब से लेके आज तक ये मेरा हाइलाइटर चल रहा है, ठीक है। सो आप सोच सकते हो कि कितना ज़्यादा सही वाली इनकी पिगमेंटेशन है, ठीक है। So Myntra haul plus Purplle haul अभी मेरे चैनल पे आने वाला है। सो अगर आप मेरे चैनल पे नहीं हो तो please subscribe to my channel. And आपको ये लुक कैसे लगी प्लीज़ ज़रूर बताना, ठीक है, कमेंट सेक्शन में। एंड अगर अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर देना, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर ज़रूर कर देना। एंड मेरे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, ठीक है। And thank you so much guys watching my video and Instagram पे फॉलो ज़रूर कर लेना, ठीक है। लिंक आपको सभी के नीचे मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। And thank you so much guys watching my video.
एंड गाइस सब्सक्राइब ज़रूर करना, ठीक है? आपके सब्सक्राइब करने से, आपके लाइक करने से मुझे मोटिवेशन मिलता है ऐसी वो और वीडियोस को बनाने का। And thank you so much, bye guys.